Adani stock में बुधवार को स्टॉक में उतार चढ़ाव नजर आ सकता है, क्योंकि अदानी हिंडनबर्ग पर मामले में बुधवार को सुप्रीम कोर्ट में इसका फैसला आ सकता है, जिसका स्टॉक बाजार में आज अदानी समूह के लिए खास दिन रहने वाला है। जनवरी 2023 में हिंडनबर्ग ने जारी की रिपोर्ट। Adani stock के लिए हिंडनबर्ग, जो एक शॉर्ट सेलिंग फाइनेंशियल कंपनी ने उन्होंने जनवरी 2023 में अदानी समूह के स्टॉक के ऊपर अट्ठासी ऐसे सवाल पेश किए थे, तो एक रिपोर्ट जारी की थी जिसके तहत दो स्टॉक में तो गलत तरीके से ट्रेडिंग के लिए आरोप भी लगाए थे, जिसके तहत अदानी समूह के सभी स्टॉक में भारी गिरावट नजर आई थी। मार्च 2023 में यह मामला सुप्रीम कोर्ट में अदानी समूह ने भी हिंडनबर्ग के जो आरोप लगाए थे उसे खारिज करते हुए हिंडनबर्ग को जवाब दिए थे, लेकिन हिंडनबर्ग अपने मामले में अटल रहा, तो जिस कारण मार्च 2023 में यह मामला जो सुप्रीम कोर्ट में लाया गया है वहां पर छह मेंबर की एक कमेटी बनाई गई। मार्च 2023 में यह मामला सुप्रीम कोर्ट के पास जाने के बाद कोर्ट ने अगस्त महीने में इसका सुनने का फैसला किया था, लेकिन वहां पर भी कुछ अटकलें आने के कारण फैसला के आगे की तारीख अक्टूबर की दी गई थी। अक्टूबर में भी पूरी तरह से फैसला नहीं हुआ। Adani stock के लिए अमेरिका से राहत। Adani stock और हिंडनबर्ग के मामले के कारण स्टॉक में गिरावट दर्ज हो रही थी, लेकिन हिंडनबर्ग रिपोर्ट के लेकर अमेरिका से एक बड़ी खबर आई है कि अदानी पोर्ट शेयर के लिए पाँच सौ तिरपन मिलियन डॉलर का निवेश करने के लिए अमेरिका की सरकार तैयार हुई है और उसमें आगे ये भी कहा कि हम लोग हिंडनबर्ग रिपोर्ट को नहीं मानते हैं, जिस कारण वहां से फिर स्टॉक ने एक अच्छी खासी रैली पकड़ ली। ये तारीख पाँच दिसंबर दो हज़ार तेईस की थी। फिर वहां से अदानी समूह के सभी स्टॉक में एक अच्छी खासी ग्रोथ नजर आई। साल 2023 के पूरे सालों में सुप्रीम कोर्ट का फैसला नहीं आया, लेकिन अब खबर सामने आई है कि बुधवार को 3 जनवरी 2024 को सुप्रीम कोर्ट हिंडनबर्ग मामले में फैसला कर सकती है। डिस्क्लेमर, Equity News का विजन भारत में वित्तीय साक्षरता को बढ़ावा देना है। हम जो सामग्री पोस्ट करते हैं वह विशुद्ध रूप से शिक्षा और मनोरंजन के उद्देश्य से है। हम सेबी पंजीकृत वित्तीय सलाहकार नहीं हैं, इसलिए हम कोई निवेश या वित्तीय सलाहकार सेवाएं प्रदान नहीं करते हैं। आप अपने पैसे और अपने फैसलों के लिए पूरी तरह जिम्मेदार होंगे। कृपया अपने वित्तीय निवेश के लिए किसी सेबी पंजीकृत वित्तीय सलाहकार से परामर्श लें।